आप सभी का हमारा चैनल Man BEdu में स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है earthworm. Earthworm इसे हिंदी में केचुआ कहते हैं। यह रेडिश ब्राउन कलर का होता है। यह स्थलीय इन्वर्टिब्रेट्स है। यह animal kingdom के Annelida फाइलम में आता है। यह नमीयुक्त मृदा के ऊपरी हिस्से में पाया जाता है। भारत में इसकी दो कॉमन जो जीनस है वह है फेरेटिमा तथा लम्ब्रिकस। अगर स्पीसीज की बात करें तो Pheretima postuma है तथा लम्ब्रिकस टेरेस्ट्री होती है। मॉर्फोलॉजी की बात करें तो इनका जो बॉडी होता है यह कई सेगमेंट में बता बटा होता है। इसके एक्सटर्नल सेगमेंट और इंटरनल सेगमेंट एक जैसे होते हैं। इसमें लगभग सौ से ज़्यादा सेगमेंट्स होते हैं। इनके जो जो वर्ब्स मैच्योर हो जाते हैं, काफ़ी परिपक्व हो जाते हैं, उनके चौदह से सोलहवें सेगमेंट पे एक ग्लैंडल टिश्यू का, ग्लैंडुलर टिश्यू का लेयर पाया जाता है, जिसको क्लाइटेलम कहते हैं। और क्लाइटेलम के आधार पर इसके पूरे शरीर को तीन भागों में बांट देते हैं, प्री क्लाइटेलर, क्लाइटेलर तथा पोस्ट क्लाइटेलर। इसके बाद बात करें तो इनके प्रत्येक सेगमेंट में एक एस शेप्ड का सीटा सीटा होता है। वह सीटा मेन काम है उनका कि ये जो लोकोमोशन करते हैं उस लोकोमोशन में खास करके वो ये मदद करता है। और अगर इसके एलिमेंट्री कैनाल की बात करें तो इसकी एलिमेंट्री कैनाल स्ट्रेट ट्यूब होता है और ये फर्स्ट सेगमेंट से लेकर के लास्ट सेगमेंट तक होता है। इनके एलिमेंट्री कैनाल के पार्ट्स की बात करें तो पहले माउथ होता है, फिर बकल कैविटी जो कि एक से तीन सेगमेंट तक होता है, उसके बाद मस्कुलर फैरिंग्स, फिर ओइसोफेगस, फिर मस्कुलर गिजार्ड, उसके बाद आ जाता है इसका स्टमक, और स्टमक के बाद इसका आता है इंटेस्टाइन, और इंटेस्टाइन लास्ट तक होता है। वहीं पर इनके जो करेक्टरिस्टिक फीचर है वो ये है कि इंटेस्टाइन के जो छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स से ट्वेंटी थर्टी फिफ्थ सेगमेंट्स होते हैं उसमें एक टाइफ्लोसोल पाया जाता है। टाइफ्लोसोल्स इंटेस्टाइन के एब्जॉर्प्शन एरिया को बढ़ाता है और सबसे लास्ट में राउंड अपर्चर होता है जिसको एनस कहते हैं। इनमें जो ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम होता है वह क्लोज टाइप का होता है और उसके ब्लड सेल्स और हीमोग्लोबिन का जो निर्माण होता है उसके लिए इसमें एक ब्लड ग्लैंड्स पाया जाता है। ब्लड ग्लैंड्स में ही ब्लड सेल्स और हीमोग्लोबिन बनता है और उसके जो ब्लड सेल्स होते हैं वो फेगोसाइटोसिस नेचर का होता है। अगर इसकी रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करें तो वो इसमें डेवलप नहीं होता है। इनमें एयर का एक्सचेंज, इसके जो सरफेस होते हैं वो मॉइस्ट होते हैं, वहीं से एयर का एक्सचेंज होकर के इसके ब्लड में जाता है। अगर इसके एक्सक्रीटरी सिस्टम की बात करें, उत्सर्जन तंत्र की, तो इसमें उत्सर्जन एक स्पेशल क्वाइल्ड ट्यूब्यू की ट्यूब ट्यूब्यूल्स के थ्रू होता है जिसको नेफ्रीडिया कहते हैं। नेफ्रीडिया को तीन भागों में बांटा गया है, सेप्टल नेफ्रीडिया, इंटेग्यूमेंट्री नेफ्रीडिया तथा फैरेंजियल नेफ्रीडिया।
अगर इसके नर्वस सिस्टम की बात करें तो इसमें जो नर्वस सिस्टम होता है वो पेयर्ड गैंगलिया होता है, जो कि पेयर्ड वेंट्रल नर्व कोड से जुड़ा होता है। वही सेंसरी इनपुट तथा कमांड और जो भी फ़ंक्शन होते हैं उसको कंट्रोल करने का काम करता है। अगर इसके सेक्स की बात करें तो यह हर्माफ्रोडाइट होता है, मतलब मेल और female sexual organ means testis और ओवरी एक ही इंडिविजुअल पे पाया जाता है। इनके जो टेस्टिस होते हैं वो एक पेयर होते हैं और दस से ग्यारहवीं सेगमेंट्स पे होता है और इसके जो ओवरी होते हैं वह भी एक ही इंडिविजुअल पे होता है। और जब ये कोपुलेशन करते हैं तो जक्स्टा पोजिंग अपोजिट मैनर में करते हैं। आप इसको 69 की तरह समझ 69 पोजीशन के तरह समझ सकते हैं। और होने के बाद इनमें जो अभी जो मैंने क्लाइटेलम की जिक्र करी थी, क्लाइटेलम एक ग्लैंडुलर टिश्यू है जो कि कोकून का निर्माण करता है। उसी कोकून में मैच्योर स्पर्म, एग सेल और जो न्यूट्रिटिव फ्लूइड होता है उसमें स्टोर किया जाता है और उसी कोकून में ही मैच्योर स्पर्म एग सेल को फर्टिलाइज करता है और फर्टिलाइज होने के बाद उसको मिट्टी में डाल दिया जाता है और मिट्टी में लगभग तीन सप्ताह के बाद एक कोकून से लगभग दो से बीस बेबी वर्म्स का निर्माण होता है और उसमें लगभग चार जीवित बच जाते हैं। और इसमें जो डेवलपमेंट होता है वह डायरेक्ट होता है, मतलब इसमें लार्वा का निर्माण नहीं होता है। earthworm को किसान का मित्र कहते हैं। धन्यवाद।